नमस्कार। आज आपकी हिंदी तीसरी कविता, आधुनिक कविता, ullaas। ullaas में यहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान कहते हैं कि जिस तरह से उनके जीवन में प्रेम ही सबसे महत्व को दिया है उन्होंने। मैं हूँ प्रेम माई जग दिखता, मुझे प्रेम का परवाह, भरा प्रेम से मेरा जीवन लुट रहा है निर्मल प्यार। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि जिस तरह से ये अपना जीवन सदा लोगों के लिए, सभी के लिए अपना समझकर ये प्रेम ही लुटा रहे हैं। और इनका चरित्र भी प्रेम है, इनका जीवन प्रेम है, इनके लिए संसार सारी चीज़ें भी प्रेम, मधुरता, सुख, ullaas ही है। और ये कहते हैं, भरा प्रेम से मेरा जीवन लुट रहा है निर्मल प्यार। तो इनके जीवन में ये कहते हैं कि दुख करके समझना नहीं है, दुख को भी प्रेम के आधार पर समझकर उससे आगे वाला व्यवहार कोई कैसे भी करे, पर मुझे उनसे प्रेम से ही व्यवहार करना है। और इन्होंने कहा है, भरा प्रेम से मेरा जीवन, तो इनका जीवन क्या हुआ, प्रेम से ही भरा हुआ है। लुट रहा है निर्मल प्यार, निर्मल यानी स्वच्छ, प्योरिटी। तो ये अपना जो मन से, जैसे एक माँ अपने संतान को पवित्रता, प्यूरिटी, इस तरह से प्रेम करती है, उसमें वो कोई भेदभाव या हानि या लाभ नहीं देखती, क्योंकि माँ हर एक रूप से वो अपने आप को प्रेम में लुटाती है। उसी तरह ये अपने संसार को उसी तरह वो प्रेम लुटा रही है, ताकि उनके जीवन में सुख मिले या ना मिले, पर उनका व्यवहार, उनका नेचर, उनका आधार प्रेम ही है। नेक्स्ट, मैं ना कभी रोई जीवन में, रोता देखा ना या संसार, मधुर प्रेम के ही गिरते हैं आँखों से आँसू दो चार। इन्होंने कहा है, मैं ना कभी रोई जीवन में। बहुत से लोग, जैसे चाहे आप हो या मैं हो, कोई भी किसी ना किसी बात पर, किसी ना किसी कारण में हमारे आँखों से आँसू निकलते हैं।
पर ये क्या कहते हैं, कभी भी इनके जीवन में दुख या रोना नहीं आया। रोता अगर ये सारा संसार वो देखती है, किसी का दुख देखती है तो वो दुख के आधार पर इनके जीवन में इनके मन से करुणा, प्रेम जैसे उत्पन्न होता है तो इनके आँखों से जो पानी, अश्वन जो निकलते हैं तो उनका दुख इनका दुख समझती है, उनका सुख इनका सुख समझती हैं तो आँखों से सुख में दुख में आँसू आते हैं। ये कहते हैं मुदुल प्रेम का ही गिरते हैं। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो उनके सुख में आपका मन भरता है, तभी आपकी आँखों में आँसू आते हैं। आँखों से आँसू दो चार, तो लोगों के जीवन में सुख और वो खुश हैं तो देखकर हमारी आँखें भगवान के आगे धन्यवाद करते समय आँखें भर जाती हैं। तो यहाँ पर ये कहते हैं जिस तरह से लोगों को, संसार को, यानी जो आसपास का वातावरण है उसको सभी देखकर उनके जीवन के साथ, यानी इनके जीवन में ये रोकर नहीं है। अगर कोई व्यक्ति अपना सुख दुख सुनाता है तो इनके आँखों से यानी जो प्रेम के आँसू गिर जाते हैं, यानी सुख के आँसू कहते हैं, वो गिरते हैं, दो बूंद या चार बूंद इस तरह से गिरने लगते हैं। अब यहाँ पर ये कविता समाप्त हुई। ये कविता में कवयित्री कहती है जिस तरह से जीवन में सुख दुख दोनों आधार पर होती है, व्यक्ति के लिए सिर्फ व्यक्ति सुख को ढूंढता है, कभी दुख को ढूंढना नहीं चाहता, क्योंकि दुख तो हर समय कभी ना कभी आ जाता है। पर कवयित्री क्या कहती है, इनके बचपन से जो यौवन तक भी इन्होंने प्रेम ही प्रेम लुटाया है, प्रेम ही प्रेम दिया है, सुख दिया है। ये हम लोग दुख समझ कर रोते हैं तो उस दुख को भी प्रेम के रूप में परिवर्तन कर कर हमें उससे सीख मिलती है। और संसार में सुख दुख के दोनों आधार पर एक गाड़ी के दो पहिए होते हैं तो वो चलते रहते हैं, इसी तरह उन्होंने कहा है। पर जीवन में हर एक व्यक्ति को अपने आप को हिम्मत से, हौसले से ही रहना है। लोगों के दुख में हमारे आँखों से आँसू आते हैं तो सुख में भी आँसू आ जाते हैं करके इन्होंने कहा है। कठिन शब्द में शैशव यानी बचपन, प्रभात का अर्थ है प्रातःकाल यानी सवेरा, मादक का अर्थ है नशीला, उल्लास का अर्थ है उल्लास, आकांक्षा का अर्थ है चाह, इच्छा, विरक्त का अर्थ है वैराग, घृणा का अर्थ है नफरत, भीषणता का अर्थ है भयानक, प्रवाह का अर्थ है समुद्र, मुदुल का अर्थ है कोमल। तब इन्होंने अपने जीवन में अलग अलग रूपों से अलग अलग आधार पर इन्होंने जैसे एक व्यक्ति को कोई नशा लेता है तो उसके लिए उतरना बहुत पाँच छः घंटे होते हैं। पर ये प्रेम का जो इनका नशा है, वो अपने जीवन में जो सुख है और इनकी इच्छा होती है, हर एक व्यक्ति को प्रेम से ही उन्हें जीता जा सकता है। अगर किसी को नफ़रत या घृणा से जीतना है तो वो नहीं हो सकता, क्योंकि एक तरह से व्यक्ति का मन जो होता है, एक कोमल रूप से होता है। अगर आप प्रेम करने लगते हैं तो आपके तरफ़ आकर्षित होता है। अगर आप घृणा करने लगते हैं तो नफ़रत की इच्छा से वो आपके लिए शत्रु भी बनता है। तो इसी के आधार पर उल्लास यानी सुख के आधार पर सुभद्रा कुमारी चौहान ने अपनी कविता को समाप्त की है। पहला वाला आधार से फिर से एक बार। शैशव के सुंदर प्रभात का मैंने नवा विकास देखा, यौवन की मदक लालिमा में यौवन का उल्लास देखा। जग झंझर झकोरे में मैंने आशा ललिता का विकास देखा, आकांक्षा उत्साह प्रेम का क्रम क्रम से प्रकाश देखा। जीवन में ना निराशा मुझको कभी रुलाने आई, जग झूठा है यह वित्त विरक्त भी नहीं सीखने को आई। विरक्त अर्थ है वित्त वित्त का अर्थ है अलग होना या जुदा होना या उसको छोड़ देना। अरिदल की पहचान करने नहीं घृणा आने पाई, नहीं आशंति हृदय तक अपनी भीषणता लाने पाई। मैंने सदा किया है सबसे मधुर प्रेम का ही व्यवहार, विनयमय में पाया सदा ही कोमल अंतस्तल का प्यार। मैं हूँ प्रेममयी जग दिखता, मुझे प्रेम का प्रवाह भर प्रेम से मेरा जीवन लुट रहा है निर्मल प्यार। मैं ना कभी रोई जीवन में, रोता देखा ना यह संसार। मधुर प्रेम के ही गिरते हैं आँखों से आँसू दो चार। ये कविता आपके लिए ullaas समाप्त होती है और इसके नोट्स आपको मिल जाएगी, पर इस पर आपको बार बार प्रयास करना है। धन्यवाद।